दमण मां बीजी मार्चे सलीम में मन बारवटी आ नामना पूर्व काउंसेलर पर पांच जितला इस समोय अंधादुन फाइरिंग करी हत्या करी ना किया दी आगुना मां दमण पोलिसे सलीम नी हत्या करना रवापी ना उपिंदर राइस सहित बैलोको नी धर पकड करी शे प्रात्मिक ताड़न मुझब मिलकत ना जगडा आने सलीम तेनू मर्डर करी नाक्षे तेवी संकामा आरोपी यो ए सलीम नू धीम डाड़ो दिदा हो आनो सामय आविशे दमण मा गट बीजी मार्चना सांचे दमण मा पोतानो बाइक नो शोरूम धराओ तो सलीम में मन पोताना शोरूम मा हाजर हतो त्यारे पांच जेतला अत्यारो आवी चार्ज जेतला राउंड फाइरिंग करे हाता जेमा सलीम नू मुरुत्यों निपजुआतू आगटना बाद हतियाराओ फरार थेगे हाता जेनी दमण पोलिस तपास करी रही छे जे दर्म्यान तेओने वापी ना उपिंदर राय अने जाविद मती उल्ला खान पर संका जोता बन्ने नी अटक करी हती जोनी पूच परच करता ते होए सुटरों मंगावी या हतिया करी होवानू कबूल यू शे आगे दमण जिल्ला पोलिस वडा विक्रम जित सींगे वीगतो आपता जणावी हतू के सलीमनी हतिया मां आमें उपिंदर राय अने जाविद नी अटक करी शे त्यारे हतियाना सुटरों नी ओड़क ठेगे शे जे वने पंटूक समय मां दबोची लेवा माव शे हतिया पाचनना कारण अंगे तेमने जणावी हतू के उपिंदर राय अने सलीम वच्छे मिलकतने ले जगरा चालता हता जिमा थोड़ा दिवस पहला सलीम पर उपिंदर राय केस करे हतो एगुना मा सलीम जलवास भोगवी रात भोगवी परत आवी हतो इतले उपंदर राई ने डर हतों के सलीम तेनी हतिया करावी शकेशे जैदी सलीम नी सोपारी आपे पोतेज सलीम नी हतिया करावी नाखी हती दो मार्च को शाम को साथ बजे सलीम मेंमन नाम के पूर्व काउंसिलर का मर्डर हुआ था उनके ही शोरूम के अंदर घुशके कुछ हमलावरों ने बंदूग से उनके उपर गोली चलाई थी और उसके बाद उनको करीब 6 गोलियां लगी थी छे गोलियां फायर होई थी जिसके बाद उनकी मृत्य हो गए थी इस केस के अंदर हमें काफी टेकनिकल इंपूट्स मिले हैं और CCTV फुटेज के आधार पे हमने वर्क किया और जो हमलावर थे उनको आइडेंटिफाई किया है और ये एक planned murder था जिसमें उपेंद्र राय नामक व्यक्ति ने ये काम करवाया था जो contract killing करवाई थी लोगों को hire करके और उनसे firing करवाई थी इसके उपर अभी तक हमने इसमें जो questioning की है interrogation की है और जो digital evidence हमें मिला है उसके आधार पे हम अभी तक दो लोगों को arrest कर रहे हैं इसके अंदर उपेंद्र राय और जावेद नामके व्यक्ति को arrest कर रहे हैं बाकी जो active shooters थे जिन्होंने गोली चलाई थी उनको identify कर लिया है और उनकी तलाश अभी जारी है अभी वो लोग सभी भागे होए हैं टोटल पांच लोग थे उसमें गोली चलाने के अंदर और दो two wheelers का इस्तमाल किया गया था मोटिव इनकी आपसी रंजिश ही थी उपेंद्र राय और इसके बीच में प्रॉपर्टी का काफी लेंदेन था काफी समय से इनका जगडा चल रहा था प्रॉपर्टी को लेकर और पिछले साल सलीम महमन को उपेंद्र राय की कंपलेंट के उपर उसके खिलाफ केस रिजिस्टर हुआ था और वो जेल में भी रहा था तो उपेंद्र राय को ये एहसास था या उसको ये डर था कि शायद सलीम महमन उसके उपर हमला ना करवा दे है झाल झाल